हलो फ्रेंज वेलकों बैक टू मैं चैनल सो फ्रेंज आज जो मैं लिक रहा हैं अपनी रैसिपी वो है मेरी केसर वनीला आइसक्रीम और यह आइसक्रीम इतनी इजी और इतनी टेस्टी है ना गाइस आपको यह बेहत पसंद आने वाली है और दोस्तों वीडियो पूरी देखन और लाइक कीजिए और ज्यादा से जादा इसको शेयर कीजिए और मेरी लेटेस वीडियो देखने के लिए वाइल आइकन को ज़रू प्रैस कीजिएगा तो चलो देख लेते हैं किस तरह से बनाई है मैंने ये केसर वनीला आइस्क्रीम यहां पर ले लिया है मैंने हाफ कप शुगर देख सकते हैं कॉंटिटी हाफ कप लिया है कॉंट फ्लॉर लिया है यहां पर हमने तू स्पून कॉंट डारेंगे और आप देख लिए हमने लिया है फुल मिल्क 500 ml में हमने ले लिया है मिल्क केसल ले लिया है हमने यहां पर अल्ली फोर इंग्रेडेंस और हमारी आइस्क्रीन बहुत ही यम्मी बनने वाली है तो वीडियो पूरी देखें और लाइक और शेयर जादा से जादा कीजिए दोस्तों तो यह देख सकते हैं यहां पर मैंने थोड़ा सा मिल्क ले लिया अलग से कप में यह अलग से लिया है म लिए करिब हमारा क्वान फ्लॉर है इसको मैं अच्छे मिला लोगी इसको दूत के अंदर हम ग्रलेंगे ने थो तो हमने यह अलग से लिया है हां कप आप देख सकते हैं अच्छे से मिलाइगे को उक्लों को जिससे की na की यह बन्क अंदर अच्छे से और हम ने वर्वति ल फुल क्रीम हमें लिया है मिल्क तो आइश क्रीम हमें साना फुल क्रीम मिल्क के जादी अच्छी बनती है दोस्तों और गैस पर हमने रख दिया है अब इसको हम उबाल लाने के लिए पकाएंगे फोड़ा सा उबाल दिलाएंगे दूद में जब हमारा गरम हो जाएगा उबाल इसका फ्रेम बहुत ही ज्यादा हमने सीम कर दिया है तो गैस का फ्रेम हमें सीम करके इसको चलाते रहना है अब यह देख सकते हैं कि मिल्क हमारा दीरी दीरे ना पक्ते-पक्ते जो आणा गारा होने लगाया तो इस टाइम हम मिला दिए इसमें शुगर जो हमने हाफ कप This यहहां पर न से पकते हैका ने की सिटरीटी केसर दाल दिए यहां पर बफ्ले पिंच हमकुट या केकर अधर के सलीर देखी सिभाई है के सथाओ के कर दिए ऊ आफ्टी उसको के करीब मैं इसमें फनीला डाल रही हूँ अब देख सकते हैं यह हमारा मिलकाथी से गाड़ा होनी लगाए यहां पर मैं बंद कर दूँग इसको ठंडा होने के लिए रखोंगी अब यह थंडा हो गया है थोड़ा सा तो जब ठंडी हो जाएगी ना हमारी जो मिलक जो है फिर उस टाइम हम दालेंगे घरकी बनी हुई फ्रैश क्रीम जो हमारी दूद की स्क्रीम होती है ना तो फ्रैश क्रीम है यह तो मैंने एक कप के करीब इसमें मिला दी है क्रीम और इसको मैं आतर्य से मिला लोगी और अभी हम इसको एक नलीक्सी जार में तो यहां प्रभी आज़ेगा क्रीम नेक्स आजाईगी इसके अंदर नर्ट वहीं हमें लानी है आप देख सकते हैं अपनी फलपी हो गई है हमारी देख सकते हैं केसर भी कलर छोड़ रहा है अपना और बढ़ी से कलर आनी लगा है मिलक के अंदर तो इसे तरह से हमें इसको कर करना है कि बहुती स्मूर्थ हो गया है हमारा मिलक के अंदर अच्छे से मेल्ट हो गया है तो इसलिए जलूरी होता है दोस्तों अभी हम इसको एक कंटिनर में डाल देंगे आप देख लीजिए सिर्फ एक आदे लीटर मिल्ट में ही हमारी कितनी आइसकी बन जाती है दोस्तों और इसको मैं फ्रीजर में रख दूंगे सेट होने के लिए आइसकी को यहां पर मैं इसमेरा देख सकते हैं आपके कि पहांचे गंटे बाद ही हमारी आइसकी अच्छे सेट हो चुकी है तो अभी यह अनकम्प्रीड है यानि अभी यह पूरी तरह से तयार नहीं है दूस्तों तो इस तरह से हम इसको निकाल लेंगे अब असानी से निकल जाएगी ठीक है और यह देखी पीछे से केसर से कितना अच्छा इसमें कलर आ गया है यहलो लाइट यहलो कलर आ गया है अब हम इसके ना पीस काटेंगे अब यह अनकम्प्लीट है हमारी आजिसिंग बनी नहीं है दोस्तों इस तरह से हम पीस काट लें तोड़ा भी हाड है आप देख सकते हो ना तो इसमें अभी तोड़ा सा आइस क्रिस्टल आ चुके हैं तो अभी हम इसको दुवारा से उसी जार में डालेंगे और इसको दुवारा से हम विप करेंगे अच्छा का और यह देखी है हमारी क्रीम महीं हमने अच्छी से च्पनिये तो यह देखिके कितनी क्रीमी हो गएं कि अए यह क्रीमिय हो गosis्कों तो यह तैयार 확인 chia को डूब हम इसको दुवारा से इसको सीन्ट होने के लिए रालेंगे एक अरद के इसको नहीं में हुए पर म anno caramonu इस के नहीं लगाइंगे सासे आठ गहंते में हमारी एक दम कंप्लीट हो जाएगी तयार हो जाएगी और आप इस तरह से देख ले सकते हैं कि जो भी आप देख सकते हैं द्रॉप टॉप है न एक क्रिस्टल आयर आइस खृस्टल जो हमारे इस रेप के अंदर चिपक गए हैं ऐसक्रीं के अंदर नहीं गये तो इससे हमारी ice cream अच्छी बनती है तो यह हमने कुछ dry fruit लिए हैं काजो पिस्ते बदाम बारी काटके अब हम इसके उपर अपने साब से इसको decorate कर लीजिए तो मैं इस तरह से कर रही हूँ आप भी इससे कर लीजिए बहुत ही सुंदर भी लगेगी खाने में भी इससे टेस् हैं नेक्स वीडियो में